हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज हम बात करेंगे caffeine के बारे में। caffeine के क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं, हमारी बॉडी को ये क्या नुकसान पहुंचा सकती है और इसका बेहतर इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं, शुरू करते हैं caffeine के बारे में। caffeine जो कि एक psychoactive drug है, ये दिमाग को शांत करती है और आपके एंड्योरेंस लेवल को बढ़ा देती है, इसलिए बॉडी बिल्डर और athelete इसका इस्तेमाल करते हैं। यह कार्डियोवास्कुलर एक्टिविटीज़ जैसे कि running, swimming, cycling, bodybuilding में अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने में काफ़ी प्रसिद्ध भी है। caffeine कॉफ़ी में पाया जाता है, तो हम जब कभी भी कॉफ़ी पीते हैं तो हमारा जो दिमाग है काफ़ी तरोताज़ा और रिलैक्स और एनर्जेटिक महसूस करता है। उसका कारण कॉफ़ी में पाए जाने वाला caffeine ही है। और रिसर्च से यह भी पता चला है कि caffeine का ज़्यादा इस्तेमाल आपको एडिक्ट भी बना सकता है। मीन्स आपके बॉडी को डेली इसकी डोज की ज़रूरत पड़ सकती है। आपके एंड्योरेंस लेवल को बढ़ाने में और आपके आलस को दूर करने में इसका इस्तेमाल डेली करना पड़ सकता है। ऐसा ज़रूरी भी नहीं है, ये बॉडी से बॉडी वेरी करता है क्योंकि हर बॉडी का नेचर अलग-अलग होता है। हाँ, पर इसका ज़्यादा इस्तेमाल आपको नुकसान पहुंचा सकता है। कहते हैं ना, ज़रूरत से ज़्यादा और गलत तरीके से कोई भी चीज़ आपको ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकती है। कॉफ़ी का ज़्यादा इस्तेमाल से आपको सिर दर्द, पेट दर्द और हाई ब्लड प्रेशर की समस्या हो सकती है। अब यह समझना चाहिए कि कॉफ़ी का कितना इस्तेमाल हमारे शरीर के लिए सुटेबल हो और इसका मैक्सिमम डोज एक दिन में कितना ले सकते हैं। साइंस के मुताबिक एक बार में 100 मिलीग्राम से 200 मिलीग्राम caffeine का इस्तेमाल सुटेबल होता है। वहीं पूरे दिन में 200 से 600 मिलीग्राम caffeine का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। हाँ, अगर 600 मिलीग्राम से ज़्यादा caffeine का इस्तेमाल आप रोज़ाना करते हैं तो आपको कुछ गंभीर परिणाम हो सकते हैं। वहीं एक कप कॉफ़ी में अप्रोक्सीमेट 100 मिलीग्राम caffeine होता है, जो आपको 6 घंटे तक अलर्ट रख सकता है। एक दिन में एक से दो कप कॉफ़ी आपको सुटेबल होती है। ज़रूरी नहीं है कि इससे ज़्यादा कॉफ़ी आपको नुकसान दे। साइंस की माने तो एक से दो कप कॉफ़ी आपके दिल और दिमाग के लिए अच्छी मानी जाती है। यह आलस को दूर करती है। वहीं अगर आप इसका उपयोग अपने एंड्योरेंस लेवल को बढ़ाने के लिए करते हैं, अगर कोई आप कार्डियो एक्सरसाइज या एक्टिविटीज़ करते हैं तो यह आप तरल यानी लिक्विड रूप में ना लेकर के आप रॉ यानी चॉकलेट या पाउडर फॉर्म में या कुकीज़ में ले सकते हैं। caffeine का इस्तेमाल कार्ब के साथ आपको ज़्यादा बेटर रिजल्ट देता है, क्योंकि यह आपके ग्लाइकोजन को स्टोर करने में और इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइड करने में काफ़ी मददगार साबित होता है। अपने टास्क यानी एक्सरसाइज के एक घंटे पहले लेने से यह आपको बेहतर रिजल्ट देता है। वहीं साइंस और मेडिकल रिसर्च पाया गया है कि caffeine का सही इस्तेमाल आपको न्यू आपको न्यूरोलॉजिकल डिसीज़ यानी दिमाग की बीमारियों से भी बचाता है, जैसे कि पार्किंसन, अल्जाइमर, माइग्रेन जैसी बीमारियों को दूर रखता है।
यह भी माना जाता है कि यह आपकी बॉडी को डिटॉक्स करता है, यानी टॉक्सिन को बॉडी से बाहर निकालने में मदद करता है। यह कार्डियोवास्कुलर एक्टिविटीज जैसे कि running, swimming, cycling, bodybuilding में अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने में काफ़ी प्रसिद्ध भी है।
दोस्तों, कुछ एक्सपर्ट और डॉक्टर का कहना है, यदि आप कार्डियो एक्सरसाइज करते हैं या जिम जाते हैं या बॉडी बिल्डिंग करते हैं तो आप caffeine का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर किसी एक्सपर्ट या किसी ट्रेनर के सजेशन पर।